सो, बात यह है कि आईआईटी को लेके बहुत सारे मिथ है वो मार्केट में फैले हुए हैं। कोई बोल रहा है कि आईआईटी में आने पर करोड़ों का पैकेज लगता है, बोल रहा है कि यहाँ पे गर्ल्स हैं वो बिल्कुल नहीं है, कोई बोल रहा है कि बॉयज हॉस्टल में गर्ल्स अलाउड है, कोई बोल रहा है कि यहाँ के प्रोफेसर्स हैं वो बिल्कुल नहीं पढ़ाते, से पढ़ना पड़ता है। तो इस टाइप के बहुत सारे मिथ हैं जो मार्केट में चल रहे हैं। तो क्या सच है और क्या झूठ है, इस बात का खुलासा मैं आज के वीडियो में करने वाली हूँ। So you should make sure you watch this video till the end. Now let me start from very first point. IIT में आने पर करोड़ों का पैकेज लगता है, तो ये दुनिया का सबसे बड़ा मिथ है। इससे बड़ा मिथ दुनिया में कुछ भी नहीं हो सकता है। अगर हम एक आईआईटी का एवरेज पैकेज गूगल करके देखते हैं तो वो आठ से पंद्रह लाख के बीच आता है। और जब बात आती है कि एक करोड़ का पैकेज है वो किसको मिल रहा है, तो ये एक करोड़ का पैकेज है वो बहुत ही सेलेक्टिव स्टूडेंट्स का लगता है। और मोस्ट ऑफ the cases में जो प्लेसमेंट होता है वो इंडिया के बाहर होता है। तो जो कंपनीज होती हैं वो डॉलर या किसी और करेंसी में पे करती हैं और इंडिया के बाहर वो अदर कंट्री का जो टैक्स सिस्टम होता है वो काफ़ी डिफर करता है। वहाँ पे रहने का खर्चा है वो काफ़ी डिफर करता है, काफ़ी डिफरेंट होता है। जब हम उन रुपीज़ को इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करते हैं तो वो एक से डेढ़ करोड़ के बीच में आते हैं, जो दिखने में काफ़ी ज़्यादा कूल लगते हैं, बट एक्चुअली जो ट्रूथ होता है वो कुछ और ही होता है। सो, और सबसे बड़ी बात है वो बहुत ही सेलेक्टिव लोगों को मिल रहा होता है। तो आईआईटी में आने से पहले ये तो सोच के बिल्कुल मत आना कि यहाँ आएंगे और एक करोड़ का पैकेज लेके चले जाएंगे। इवन ये सोच के ज़रूर आना कि यहाँ आने पर बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिलने वाली हैं और शायद मेहनत करके आप बहुत अच्छा कर लो लाइफ में। Now let me move on second point which is related to fees structure of IIT. हम मार्केट में है ना आईआईटी के पैकेज के बारे में काफ़ी कुछ सुनते हैं कि वहाँ पे एक करोड़ का पैकेज लगता है, डेढ़ करोड़ का पैकेज लगता है, इवन दो करोड़ का पैकेज लगता है, बट हमें फीस स्ट्रक्चर के बारे में बिल्कुल भी इंफॉर्मेशन नहीं होती है और हमें ऐसा लगने लगता है कि आईआईटी में सिलेक्शन के बाद हमारी ना के बराबर फीस लगेगी। बट ये दुनिया का सबसे बड़ा मिथ है। हर आईआईटी की एक फीस स्ट्रक्चर होती है जो 1.3 से 1.5 लाख के बीच में वेरी करती है और इसमें मेस फीस, हॉस्टल फीस और ट्यूशन फीस इंक्लूड होते हैं। अब सवाल ये उठता है कि क्या ये फीस सभी की लगती है? तो जो जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट होते हैं, जनरल और ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट होते हैं, तो उनकी तो पूरी फीस लगती है। लेकिन जो रिजर्व कैटेगरी के स्टूडेंट्स होते हैं like S C, S T, P W, तो उनकी जो ट्यूशन फीस होती है वो माफ़ हो जाती है और उनकी सिर्फ हॉस्टल फीस और मेस फीस लगती है। इसके साथ ही अगर उनकी पेरेंटल इनकम है वो एक लाख से पाँच लाख के बीच में है तो जो उनकी फीस लगी है उसका भी 60-70% उनको स्कॉलरशिप के थ्रू रिफंड हो जाता है। तो ये कुछ फीस स्ट्रक्चर आईआईटी की रहती है, ऐसा नहीं है कि आईआईटी में ना के बराबर फीस लगती है। तो ये भी एक बहुत बड़ा मिथ है मार्केट में, क्योंकि हम तो सिर्फ पैकेज के बारे में सुनते हैं ना, फीस के बारे में तो हम सोचते ही नहीं है। सो आईआईटी में फीस लगती है। So now let me discuss next point. कुछ लोगों का मानना है कि अगर आपको आईआईटी में लोअर ब्रांच ऑफर होती है तो आपको ले लेनी चाहिए, बजाय कि आप किसी प्राइवेट कॉलेज से जाके अच्छी ब्रांच चूज करके अपनी डिग्री कंप्लीट करते हैं। आपको आईआईटी से डिग्री लेनी चाहिए। According to them IIT tag matters, even branch is not good. So इसको मैं कोई मिथ तो नहीं बोलना चाहूँगी। यहाँ पे दो पॉइंट हैं डिस्कस करने के लिए। पहला पॉइंट ये कि आईआईटी टैग मैटर्स और not. So according to me IIT tag matters, इसमें कोई दो राय नहीं है। अगर कोई ये कहता है कि आईआईटी टैग है वो मैटर नहीं करता तो वो गलत कह रहा है, क्योंकि अगर मैं आपको एक सिंपल सा एग्जाम्पल दूं कि जब हम 10 लोग बैठते हैं ना, तो हमें उनके काम के बेसिस पे उनको जज करने की आदत होती है। तो इस केस में सपोज आप 10 लोगों के साथ बैठे हो और आप बोलते हो कि मैंने आईआईटी कर रखी है, तो आपके लिए एक अलग ही लोगों की ओपिनियन बन जाती है कि यार ये बहुत ही मेहनती है, बहुत ही हार्डवर्किंग है, बहुत ही इंटेलिजेंट है। सो, ये परसेप्शन बनता है लोगों का आपके लिए। सो, इस टाइम पे मुझे एक जीतू भैया का वो एक कोटा फैक्ट्री वाला डायलॉग भी याद आ रहा है। और आईआईटी का जो टैग है ना, ऑटोमेटिक आपके लिए एक बेंचमार्क भी सेट कर देता है। तो मेरे अकॉर्डिंग आईआईटी टैग है वो काफ़ी मैटर करता है। नाउ अगर सेकंड पॉइंट को डिस्कस करें कि आईआईटी में लोअर ब्रांच लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, तो आईआईटी में आपको लोअर ब्रांच लेनी है या नहीं लेनी, ये बात कंप्लीटली आप पर डिपेंड करती है। क्योंकि सपोज अगर आपको फ्यूचर में प्लेसमेंट नहीं लेके आपको खुद का स्टार्टअप करना है तो आईआईटी की लोअर ब्रांच लेना आपके लिए मेरे अकॉर्डिंग बेस्ट है। क्योंकि सपोज आप सीएससी और एमएनसी में आते हो तो आपके इतने सारे कोर्सेज होते हैं, इतनी सारी चीज़ें होती हैं कि आपको पढ़ने से ही टाइम नहीं मिलता। लेकिन लोअर ब्रांच के कोर्सेज आप इजीली मैनेज कर पाते हो और बाकी टाइम तुम स्टार्टअप में लगा पाओगे जो तुम्हें करना है। तो यार ये मत देखो कि ये लोअर ब्रांच है, लोअर ब्रांच के अपने फ़ायदे भी हैं, हाँ कुछ नुकसान भी हैं, हो सकता है उतना ज़्यादा पैकेज ना लगे, बट यू डोंट वरी। जो मार्केट में एक मिथ फैला हुआ है ना कि यार मैंने तो लोअर ब्रांच ले ली, मेरा तो भविष्य खराब हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो लोअर ब्रांच से पास आउट होने के बाद ज़्यादा अच्छा पैसा कमा रहे हैं। ये अलग बात है कि उन्होंने जॉब नहीं ली, वो कुछ और कर रहे हैं। तो ऐसे बहुत सारे मिथ हैं जो मार्केट में फैले हुए हैं। इसके अलावा जो बचे हुए पॉइंट्स हैं वो मैं पार्ट 2 में डिस्कस करूंगी। होप सो आपको ये वीडियो पसंद आया। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल missiitian को सब्सक्राइब करना।